अभी इस वीडियो में हम square root of four four one निकालना सीखेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। चलिए हम इसकी शुरुआत करते हैं। यहाँ पर हम अपना लॉन्ग डिवीजन मेथड काम में लेंगे। इसमें आपको केवल तीन स्टेप करने हैं। ये सीखने के बाद आप किसी भी संख्या का आसानी से square root निकाल पाएंगे, तो इस वीडियो को ध्यान से देखना। इस पर करना है कि आपको बाहर से ग्रुप बनाते हुए अंदर आना है, दो दो अंक का, यानी टू डिजिट का आपको एक ग्रुप बनाना है। तो ये आपका वन टू, यहाँ पे सिंगल संख्या बचा, जो यहाँ इसके पास चाहे ग्रुप बचो चाहे सिंगल संख्या बचो उसको ले लेना है। कितना, फोर। अब देखिए इस फोर को ध्यान में रखते हुए ऐसी संख्या का चुनाव करना है जिसका खुद के साथ गुणा करने पर क्या आए, या तो फोर आए या जस्ट फोर से कम आए। तो देखिए टू गुणा टू फोर आ गया, तो हमने इसका यहाँ पे चुनाव कर लिया। इसको आपको यहाँ लिख देना है, इनका जो मल्टीप्लाई करने पर आ रहा है इसको यहाँ लिख देना है। अब देखिए सेकंड स्टेप इनको ऐड करना है, टू प्लस टू फोर हो गया। थर्ड स्टेप इसको माइनस करना है, तो ये माइनस किस में से होगा, यहाँ इस फोर में से, ओके, यानी इस फोर में से, ठीक है। इसको एक बार भूल जाओ, जब ये आप कर रहे हैं तो उसको भूल के रहो। तो फोर माइनस फोर जीरो आ गया। अब इसको वापस देखो, जोड़े को यहाँ लाना है, यहाँ ले आए। अब आपके पास नई संख्या क्या बन गई, यहाँ पे फोर्टी वन बाई फोर्टी वन बन गई। यहाँ पे क्या है, फोर है। फोर के पीछे ऐसे क्या संख्या लें उसका खुद के साथ, यानी फोर के पीछे ऐसी क्या संख्या लें और उसका इसके साथ मल्टीप्लाई कराएं कि आपका क्या आना चाहिए, फोर्टी वन आना चाहिए। देखिए इसके पीछे मैंने वन लिया, वन का मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया, फोर्टी वन आ गया, ठीक है। तो वन लिया, वन का मल्टीप्लाई किया, इसको यहाँ लिख देना है, कितना आ गया, फोर्टी वन आ गया। अब माइनस करते हैं, जीरो जीरो आ गया ना, आपका प्रोसेस कंप्लीट हो गया। तो square root of four four one कितना आ गया आपका, यहाँ पर देखो कितना है, टू वन यानी ट्वेंटी वन आ गया। आसान सा तरीका है, बहुत जल्दी हम इस मेथड से square root फाइंड कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताएं। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।